स्वागते दोस्तों तोड़ा सालें दा अपनी चैनल चीह सब डेट्स थे एक और नमी वीडियो देखना ते पूरी एक्सप्लाडेशन दा नूँ आज वीडियो दो वीचे इस पेपर वारे जानकरी देखना ते ना ली कमेंटी करके जुरूर दसना कि नेक्स्ट किस्ट कलास दा कि सब्जेक्ट दा सेंपल वेपर अपलोड किता जावे तांके तो नू टर्म टू दी प्रिख्यामा दे विच अते नाली प्रीबॉड एक्जाम दे विच मदद हो सके सो कमेंट करके जरू दा सुना आते नाली से तना होर वीडियो देखने लेगे चैनलनों सब्सक्राइब करके नाल टे कंटी बटनों जूर्ट बालोवो इसे तना होर वीडियो जली सो जा समावे इस ना करते होए चलो पास इस वीडियो नो शुरू करते हाँ सो कुल तानू 2 गंटा समाइट ता जावेगा कुल चाली अगदा तो डा पेपर होवेगा टर्म बान दे एक्जाम दे विच तानू अब्जेक्टिव टाइफ कोशन दे पुछे गैसी लेकिन टर्म 2 दे एक्जाम दे विच तानू शोट अंसे टाइफ कोशन दे लोग अंसे टाइफ कोशन दे पुछे जानेंगे ते ना ली इस तरी तानू PDF जो है मेरे टेलीग्राम दे मिल जावेगी GS अब्डेट्स नाम दे टेलीग्राम दा चैनल है ते इस मॉनल टेस्ट पेपर दा पूरा सलीशन तानू मेरे टेलीग्राम चैनल ते मिल जावेगा GS अब्डेट्स पी एस सी भी नाम दे टेलीग्राम दा चैनल है तो जोईन जरूर कर ले न तो पहले तानू टेक्सट बेस्ट कोशन दे पुछे गई है जो कि कुल 19 वाक दे होनगे तो पहले प्रेशन दे विचे तानू अंसर दी फॉलिंग कोशन्स इन 30-35 वर्ट्स एनी टू तो एच चार प्रेशन दे विचे तानू चोईस दती गई है तुसी कोई भी दो प्रेशन इज़े विचे विचे हाल करने हन ते 35 वर्ट्स मतलब कि तुसी तिन तो चार लाइन दे विचे विचे इज़ा उत्तर देना होवेगा ते इज़े विचे तो नू चोईस दिती जावेगे पहले प्रेशन दे विचे कोई दो प्रेशन दो सी हाल करने होनगे ते हर एक प्रेशन दो दो आंकदा होवेगा सो कुल चार एंग दा प्रशन पहला होवेगा दो कोशन्स पुछे जानगे दो दो अंक दे ये दोने प्रशन होणगे ते नेक्स्ट प्रशन दूसरा इजे विच तो अनू क्या गया के आंसर दा फोलिंग कोशन्स इन 30-35 वर्ड्स एनी टू इन 4 प्रशन दे विच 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 जोरूर स्टुढ़ी का लेना थे नाली में जमात बार बीं, English ते इंगलीश थी सारे चाप्टर दे इंपोर्टन कोशन शोर्ट लॉंग दे सारे इंपोर्टन कोशन दे वीडियो बना चुछ और कहा, सो तो तुस्यों वीडियो सी निंक डिस्क्रिप्शन विच ते थे था अ आपको जिस भी कोशन में डाउट हो उस कोशन का फोटो खिचो कोशन को क्रॉप करो और तुरन त आपको उसका वीडियो स्लीशन मिल जाएगा वो भी बिलकुल फ्री में यानि या पुछ हो अलिम्टेट सवाल कहीं भी कभी भी वो भी बिलकुल फ्री में फिर चाहे आपका को सवाल क्लाच 30 से लेके बार्मी का हो IAT, JE या फिर नीट का हो या फिर CBAC, UP, Bihar, राजिस्तान या फिर अन्या किसी भी स्टेट बोर्ड का हो कोई भी सब्जेक्ट हो Physics, Mystery, Maths, Biology, Science आपके सभी सवालों के जवा मेलेंगे आपको डाउनट एप पे और साथ में डाउनट पर चल रही हैं क्लास 9 से लेके 12 के लिए IAT, JE या नीट के लिए ओनलाइन क्लास जिसका इसा बनकर काफी बच्चे लेके आएं स्टेट में रैंक फन सो फिर देर किस पात की जल्दी से जाए और डाउनट कीजिए डाउनट एप नेक्स्ट प्रशन वाडवाद दिहां राइट दी सेंटल आइडिया आफ दा रोड नोट टेकन और ओन हिस ब्लाइडनेस सो सेंटल आइडिया तुसी पाइम दा लिखना है या फिर दा रोड नोट टेकन दा या फिर ओन हिस ब्लाइडनेस सो कुल तिन अंग दा तो दा प्रशन दुज्जा होवेगा सेंटल आइडिया तुसी लिखना होवेगा इस दा नेक्स्ट प्रशन तीज्जा answer the following question in 100 to 120 words so question 3 तो नो किया गया कि so तो 120 शब्दा दे विच्चे तो उसी जांसर लिखना है so question तो उसी देख सकती हो choice तो नो उधिती गई है write a theme of chapter the story of my life या फिर एहे या फिर what was a lesson that Dr. Barnard learned from two brave youngsters so या फिर इज़े विच्चे तोसी को एक प्रशन हल करना होवेगा cool अठांगदा टोड़ा प्रशन दिज्जा होवेगा next step प्रशन टोड़ा so next प्रशन तोसी देख सकती हो दे हो what impression do you gather about the frame maker so या फिर एवला प्रशन तोसी हल करना या फिर क्रेक्टर स्केच अफ करम सिंग तोसी लिखना है so इज़े विच्चे होई तो अनों चोज दती गई है तोसी कोई एक प्रशन लिखना है ते ए दोनों प्रशन चार चार अंक दे होणगे so कोई एक प्रशन तोसी इज़े विच्चे हो हल करना है ते ना ली कोई एक प्रशन तोसी इनना दे विच्चे हो हल करना है so कुल आठ आंग दा तो दा थर्ड कोश्चन होवेगा चोईस तो न दती गई है next दो दा grammar and composition दा सेक्शन शुरू हो जानदा है जो की नाइनटीन माखसा होवेगा पेहला तो न दो एक ट्रेक्टेड ते कोश्चन पूछे गई है so कुल दो आठ दा आठ दा ए प्रशन होवेगा दो आठ दा ही तदा बी कोश्चन होवेगा इसे विच्च तो नो कोई भी चोईस नहीं देती गई है सारे प्रेशन तुसी हाले करने लाजमी हन ते नाल फिर अगे C दे विच्छ तो नू Translate the given sentence into Punjabi Hindi, so English दे विच्छ तो नू sentence दिता जावेगा, जिसनू तुसी Punjabi या फिर Hindi दे विच्छ translate करना होएगा, फुल एक कांग दर ओड़ा C question होएगा D question दे विच्छ तो नू Translate the given sentence into English So Punjabi या फिर Hindi विच्छ तो नू sentence जो दिता जावेगा ते तुसी उसनू English दे विच्छ तो नू translate करना होएगा Next question पंजमी दे विच्छ तो नू presses पुछी गई है, write a presses of the following paragraph in your own words So गुल पांच आगदा तो ड़ा presses पंजमा होएगा presses दे लिए तुसी suitable heading देना होएगा, तो इस सारे नू तुसी पढ़के suitable heading देना होएगा जो की बहुत जरूरी है ते ना ली इस सारी presses दे विच्छ तो तुसी main main करके short करके लिखना होएगा ते लास से तुसी जरूर लिखना होएगा के total words इस paragraph दे विच्छ किन्ने हान ते ना ली तुसी प्रैसी दे विच्छ किन्ने words बढ़ाएगा सो तुसी वन थर्ड words प्रैसी दे बढ़ाने होएगा सो इस सारे paragraph दुसी read कर लेना ते उस से बाद अपने language विच्छ जो main main points हो लिख देने हन ते ना लिख स्टेबल heading भी दूर देना है कुल पांच जरूर दा प्रैसिन पंजमा होएगा नेक्स्ट है प्रैसिन छेमा इस दे विच्छ जरू नो क्या गया है के नेक्स्ट प्रैसिन सत्वा इस दे विच्छ तो नो क्या गया है के email लिखनी है या फिर तुसी newspaper दी headline नो 15-20 words दे विच explain करना है सो कोई भी तुसी दे विच्छ चूज कर सकादे हो ते कोई प्रैसिन तुसी लिखना है चौज दे विच्छ विच्छ भी सो कुल तिन लंग दा तो दा प्रशन सत्वा होगा ठे टू माक्स अनू कुछ हैंड राइटिंग दे जानगे सो जो कि दुसी बेहदर सानी ना ले सकादे हो जेकर दुसी वदिया हैंड राइटिंग कर दे हो सो एजी तो डा जमात पारमी दा इंगलिश दा पूरा सैंपल बेपर जो कि तो डा प्री बोर्ड दे विच्छ अते बोर्ड एक्जाम दे विच्छ बहुती सहाई होवेगा सो इसनल तो नो बहुती हेलप हो जावेगी सो विडियो लाइक टे शेयर जुरू का देना सारे प्रेशन बहुत जुरूरी हन तेहुन कमेंट कारके जुरू तसना तुसी के नेक्स्ट किस सब्यक्ट दी वीडियो अप्लोड किती जावेगे सारे क्लासी जी सारे सब्यक्ट से सेंपल इप्रतन नो इस चैनल उप्लोड करके जावेगे सो चैनल नो सब्सक्राइब जुरू कर लवो मिलते हैं नेक्स दीज अकली बाई बाई टाटा तन वाद